जैसे ही जापान का हारना तै हो गया, 17 अगस्त 1945 को सुकर्णों ने जापान की सहमती से इंडोनेशिया की स्वतंत्रता की घुशना कर दी, इस बीच ब्रिटेन की सेना ने इंडोनेशिया पर नियंत्रण इस्थापित कर लिया और पुराने डच अधिकारियों को वापस लाने का प्रयास किया, इंडोनेशिया के लोगों ने ब्रिटेन का कड़ा विरोध किया और जगा जगा घोर युद्ध भी हुए, ब्रिटिश सेना के अधिकतर सैनिक भारतिय थे जो भारत और इंडोनेशिया दोनों की स्वतंत्रता के पक्ष में थे, अधा ब्रिटेन हॉलेंड को सत्ता सौप कर हटना चाहता था, हॉलेंड चाहता था कि इंडोनेशिया पर उसका शासन बना रहे और सेना के बल पर उसने इंडोनेशिया पर अधिकार करने का प्रयास किया, जब यह संभव नहीं लगा तो उसका प्रयास था कि इंडोनेशिया के कई स्वतंत्र हिस्से ह और उनमें से एक सुकर्णों शासित देशों अमेरिका और बिटेन के दबाओं में आकर सुकर्णों ने यह व्यवस्था स्विकार कर ली लेकिन उसके विरुद्ध साम्मिवादियों के नेत्रुत में एक विद्रो हुआ जिसे बहुत खून खराबे के बाद कुछ ला गया इस बीच डच सेना ने देश पर कबजा करके सुकर्णों को बंदी बना लिया पूरे विश्व में इसका विरोध हुआ और संयुक्त राश्ट सुरक्षा परिशद ने इसके विरोध में प्रस्ताव पारित किया अंतता एक गोल मेच सम्मेलन किया गया जिसमें भावी इंडोनेशिया की शासन प्रणाली पर सहमती बनी 27 दिसंबर 1999 को आपचारिक रूप से सत्ता का हस्तांतरन हुआ और इंडोनेशिया पर हॉलेंड का आपनिवेशिक शासन इस्थापित हुआ भारत ने इंडोनेशिया के स्वतंतरता आंदोलन में लगातार समर्थन दिया और सयुक्त राष्ट में उसके पक्ष में आवाज उठाई अपनी स्वतंतरता के बाद इंडोनेशिया भी भारत के साथ गुट निर्पेक्ष आंदोलन का सक्री सदसे बना 1955 में इंडोनेशिया के बाडुंग शहर में एशिया और आफरीका के 29 स्वतंत्र देशों का महत्तुपूर्ण सम्मेलन हुआ जिसमें हर प्रकार के उपनिवेश्वाद का विरोध किया गया और देशों के बीच मैत्री इस्थापित करने के लिए कुछ बुन्यादी सिधान्त इस्थापित किये गये इंडोनेशिया में संसदी लोकतंत्र इस्थापित होना था पहला आमचुना 1955 में हुआ जिसमें कई शेत्रे दलों को समर्थन मिला लेकिन ये दल मिलकर एक राष्टी सरकार नहीं चला पाए इस दौर में इंडोनेशिया की साम्मिवादी दल का तेजी से फैला हुआ और उसने सुकर्णों सरकार को अपना समर्थन दिया साम्मिवादियों ने सरकार पर दबाव डाला कि वा डच और ब्रिटिश कमपनियों को अपनी हाथ में ले ले उनके दबाव के कारण भूमी सुधार कानून भी पारित हुआ जिनके तहट गरीब किसानों को जमीन विद्रित की गई अमेरिका का मानना था कि या साम्मिवादी जुकाव अंतता सोवेत संग के पक्षमी जाएगा उसने कई प्रांतों में इसलामी कटरपंतियों को उकसाया जिसके कारण कई विद्रो हुए ऐसे में राश्टपती सुकर्णों ने संसदी व्यवस्था समाप्त करके साम्मिवादी दल की मदद से राश्टपती प्रणाली लागू की दीरे दीरे कई विपक्षी राजनेतिक दलों को प्रतिबंधित किया गया इस बीच साम्मिवादी दल की बढ़ती ताकत से यह लगने लगा कि देर सबेर वह सत्ता हथिया लेगी इसे रोकने के लिए 1965 में सेना की एक भाग ने योजना बनाकर बड़े पैमाने पर साम्मिवादीयों को कतल कर डाला और देश भर में धार्मिक कटरवादीयोंने साम्मिवादीयों को मारने का कारе किया कहा जाता है कि इस दोर में 5 लाग से अधिक लोग मारे गए तेजी से बदलते घटना क्रम में सुकर्णों को अपदस्थ किया गया और सेना के समर्थन से सुहात्रों इंडोनेशिया के राष्ट्रपती बने इस सत्ता परिवर्थन को अमेरिका का भरपूर समर्थन प्राप्त था सुहात्रों का शाष्ण 1998 तक चलता रहा और उसके बाद इंडोनेशिया में लोगतंत्र इस्थापित हो पाया तीसरा वियतनाम वियतनाम का स्वतंत्रता संगर्ष 20.वी सदी की महान गाथाओं में से एक है वियतनाम के लोगों ने जो मुख्यता गरीब किसान थे विश्व के सबसे शक्तिशाली देशों से अत्यंत भयावा युद्ध लड़कर स्वतंत्रता हासिल की थी वियतनाम और उसके पडोसी देश लाओस और कमबोडिया तीनों फ्रांस के उपनिवेश थे फ्रांस ने उन्हें अनाज और अन्यकच्चा माल स्त्रोत के रूप में देखा और किसानों पर दबाव डाला कि वे बाजार के लिए अनाज उगाएं 1929 की महमंदी के कारण अनाज की कीमत कम हो गई और किसान अपनी जमीन साहुकारों वजमिदारों को बेचने लगे और अपनी ही जमीन पर बटाईदार बनते गए उपनिवेशी शासक वहाँ एक सिक्षित मध्यमवर्ग को पनपने नहीं देना चाहता था और वहाँ किसी प्रकार का विश्विद्याले खुलने नहीं दिया उच्ची सिक्षा प्राप्त करने के लिए फ्रांस जाना पड़ता था फिर भी अपने प्रयास से कई लोग सिक्षा प्राप्त करके विदेशों में पढ़कर स्वदेश लोट रहे थे दृति विश्विद्य के दोरान जापान ने वियतनाम पर कबजा किया लेकिन इस बीच वियतनाम के राश्टवादियों ने सोवियत संग की मदद से वियतमिन आंदोलन को प्रारम भी किया था और 1945 में जापान को हारते देख कर उन्होंने अपनी सेना बना कर उत्तर वियतनाम की राजधानी हनोई पर अधिकार कर लिया